सौच को गयव व्यक्ति पर हमला बचाने पहुँचे बेटे वा पतने की पिटाई में इलाज के दोरान बेटे की हुई मौत आपको बता दे की कोराओं थाना छेत्र के नगर पंचार कोराओं में गोविंद नगर निवासी राम चंद्र ओजा उम्र पचपन वर्स पुत्र स्वरगिय उमा शंकर ओजा अपने खेत में मंगल वार सुबह नौ बजे के लगठक घर के पीछे खेत में कहते तब ही अचानक चिलाने की आवाद सुनकर मौके पर पतनी शिव कुमारी ओजा वा बेटा अनिल कुमार ओजा की पिटाई कर दी गई जिसकी सूचना कोराओं पुलिस को शिव कुमारी ओजा द्वारा दी गई घटना के बाद घायलों को उपचार हे दू सामोदाइक स्वास्थ के इनर कोराओं ले जाया गया जहां कंभीर रूप से घाल अनिल कुमार ओजा वा रामचनर ओजा को स्वरूप रानी अस्पिताल के लिए रिफर कर दिया गया जहां इलाज के दोरान देर रात करीब दो बजे लगभक अनिल कुमार ओजा उम्र 21 वर्ष की मौध हो गई शिव कुमारी ओजा के प्रातना पत्रक पर मोहले के ही सोनू पुत्र हींग लाल वा हीग लाल पुत्र नेबू लाल तथा संगीता पत्नी हींग लाल तथा अग्यात के खिलाफ मुकत्मा पंजी कृत कर आरोपियों को गिरफतार किया गया वहीं उपजिलादिकारी संदीब कुमार वर्मा वा इंस्पेक्टर को राम चन्रभान सिंग के समझाने बुझाने के बाद मृता कनिल कुमार ओजा के शव को पोश्माटम के लिए भेज दिया गया और राम चन्र ओजा तथा पतने शुकमारी ओजा तथा मेडिकल सामुदाइक स्वास्तिकेंड को राओं में कराया गया जहां से उन पती पतनी को जांचेतू कालविन अस्पिताल के लिए रिफर कर दिया गया आरोप है कि उप्रोक्त आरोपी गड़ राम चन्र ओजा के खेत के समीब इस्तित खेत को बटाई पर लिया था जिसके मवेशी आये दिन इनकी फसलों को नुकसान किया करते थे जिसकी शिकात एक सप्ताह पूर्व भी की गई थी जिस पर मौके पर पहुँची पुलिस ने समझा बुझा कर मामले को शान करवा दिया था बुझ गया घर का चिराग राम चन्र ओजा के दो पुत्र और एक पुत्री थी पुत्री की शादिक कर दी गई वहीं दूसरी ओर अनिल कुमार से छोटा भाई सुनिल कुमार की करीब साथ वर्ष पूर्व बीमारी के कारण मौत हो गई थी वहीं आज बड़ा बेटा अनिल कुमार ओजा की मौत से मा बाप का चिराग छिन गया आकरोश पुलिस की कार प्रणाली पर उठे सवाल या निशान शियुकुमारी ओजा के अनुसार पुलिस को घटना की सूचना दिये जाने पर भी नहीं पहुची मौके पर और समय पर मुकद्मा पंजिक्रिद नहीं करने से दिखा आकरोश प्रियाग एक्सप्रेस निवस के लिए प्रियाग रात सेचिला क्राइम प्यूरो रोहित तर्मा की खास रिपोर्ट